MG ने recently में अपनी Aster का Black Storm Edition लाँच कर दिया है Aster एक ऐसी गाड़ी है जो के अपने पहुत ही ज्यादा प्रीमियम लुक्स के लिए जानी जाती है और सॉफेस्टिकेटिड लुक्स के लिए जानी जाती है इसके अंदर कुछ भी आपको flashy लुक्स तो नहीं मिलते है जस लाइक कोरियन गाड़ी है MG Aster की लैंथ 4 मेटर से जादा है तो इसके जो राइवल्स हैं वही Greta, Celtos, Grand Vitara MG ने हाल में ही अपनी Gloucester का भी Dark Edition लाँच किया था आपको देखने को मिल जाएगा Black Color पे Chrome की Garnish कई-कई जगा पे यूज की गई है जिस वज़े से काफी ज़्यादा Premium लगती है वहीं पे इसकी जो Front Krill है वो भी पूरी-पूरी प्यानो Black कर दी गई है बहुत ही प्यारी लगती है जो Yellow Wheels है वो भी पूरे-पूरे प्यानो Black Finish में कर दिया है और Black Finish में ही इसके आपको Headlamps देखने को मिलेंगे Black Team के अंदर ही इसका Interior दिया गया है वहीं पे Black Storm का एक Emblem भी इसके अंदर दिया गया है Black Finish का Front and Rear Bumper दिया गया है वहीं पे इसके Door Packet पे भी आपको Red Stitching देखने को मिलेगी इसको ये Color का नाम देते हैं Sangria Red जो के AC Vent पे भी दिया गया है और बाकी इसके अंदर पूरी के पूरी आपको Panoramic Skyroof मिलने वाली है जो के बहुत ही बढ़िया है वहीं पे अगर मैं इसके इंजिन की बात करूंगा 1.5 L का इंजिन आता है 110 Hp देता है 144 Cm का Torp Fuel Tank इसके अंदर 48 L का मिलता है iSmart Next Gen Technology दी गई है 49 Plus Safety Features है इसके अंदर Digital Key with Bluetooth Technology मिलती है तो ये गाड़ी भाई आप पूरी दरीके से Complete हो चुकी है आप जो भी परसन Grand Vitara, Elevate, Trata, Zeltos लेने जा रहे हैं तो एक और भाई MG के showroom पे भी जाके इस गाड़ी को भी जरूर देख लेना क्योंकि इस गाड़ी के अंदर बहुत ही ज़्यादा आपको Value for Money Features मिलने वाले हैं इसके Base Variants से ही अगर आपको होगे तो इसका मैं comparison लिया हूँगा आपको जिस काड़ी के साथ comparison चाहिए कमेंट में जरूर बता देना यहीं करता वीडियो के इंड होप सो आपको MG की Black Storm अच्छे लगी हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना तब तक के लिए जैहिंद और बंदे मातरम